नमस्कार, apka akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूँ pradeep singh। राजनीति में लंबे समय तक टिके रहना और उससे ज़्यादा राजनीति में शिखर पर बने रहना और सत्ता के शिखर पर बने रहना सबसे मुश्किल होता है। लोग शिखर पर पहुँच तो जाते हैं, लेकिन वहाँ पर टिके रहने की कला नहीं आती। कैसे टिके रहना चाहिए, उसके लिए ज़रूरी क्या है? और एक ऐसा व्यक्ति जो लंबे समय से राजनीति के शिखर पर टिका हुआ है, तेईस साल हो गए, तेईस साल से अपने प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ उड़ीसा के मुख्यमंत्री naveenpatnaik की। ज़रूर उनमें कुछ खूबी होगी। ऐसी क्या खूबी है naveenpatnaik में? वो जो भी केंद्र में सत्ता में रहता है उसके साथ रहते हैं, समान दूरी बनाकर चलते हैं भाजपा और कांग्रेस से। हालाँकि उन्होंने अपनी राजनीति की शुरुआत भाजपा के साथ गठबंधन से की। वो राजनीति में आए अपने पिता बीजू पटनायक के निधन के बाद। बीजू पटनायक का कद बहुत बड़ा था, उड़ीसा के निर्माता भी कहे जाते हैं और उसके अलावा राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय स्तर के बड़े नेता थे। उन्होंने उड़ीसा से निकलने की कोशिश नहीं की, वो अलग बात है, लेकिन आज भी बीजू पटनायक का नाम उड़ीसा में चलता है, लोग आज भी याद करते हैं। naveenpatnaik आए 1997 में, उन्होंने अपनी पार्टी बनाई अपने पिता के नाम पर बीजू जनता दल, और उसके बाद जो है उन्होंने 98 में बीजेपी के साथ सरकार में, केंद्र सरकार में शामिल हुए, केंद्र में मंत्री रहे और सन 2000 में विधानसभा चुनाव लड़ा उन्होंने बीजेपी के साथ गठबंधन में और सत्ता में आ गए, मुख्यमंत्री बने। फिर 2004 का चुनाव बीजेपी के साथ ही लड़ा, बीजेपी लोकसभा में हार गई लेकिन naveenpatnaik विधानसभा में जीत गए। 2008 में उन्होंने बीजेपी का साथ छोड़ दिया। 2007 में ईसाई विरोधी दंगे हुए उड़ीसा में, कंधमाल से शुरू हुआ। कंधमाल में स्वामी लक्ष्मणानंद सरस्वती की हत्या हुई, उसके बाद शुरू हुआ, फिर ग्राहम स्टेन्स की हत्या हुई उनके परिवार की। उसके बाद naveenpatnaik ने भारतीय जनता पार्टी से नाता तोड़ लिया। 2009 का चुनाव अकेले लड़े, जीते, 14 का लड़े जीते, फिर 19 का लड़े जीते और मानकर चलिए कि 24 का लड़ेंगे वो भी जीतेंगे। वो देश के तीसरे ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो लगातार 5 बार अपनी पार्टी को सत्ता में ला चुके हैं, मुख्यमंत्री बन चुके हैं। ये श्रेय केवल सिक्किम के चामलिंग और पश्चिम बंगाल के ज्योति बसु को है, जो लगातार पाँच चुनाव जीते। naveenpatnaik 2024 में जब जीतेंगे तो वो छठी बार जीतेंगे और एक कीर्तिमान स्थापित करेंगे। उनकी बराबरी करने वाला मुझे लगता है आने वाले 15, 20, 25, 30 साल में शायद ही कोई नेता हो जो लगातार छः विधानसभा चुनाव अपनी पार्टी को जिताकर लाए, मुख्यमंत्री बने, बना रहे, केंद्र में सत्ता बदलती रहे, लेकिन उस पर कोई असर न पड़े। अब खूबी क्या है? आप खूबी कहें या खामी कहें, एक तो सबसे बड़ी ये है कि naveenpatnaik और उनकी पार्टी की कोई विचारधारा नहीं है। उनका विचारधारा से दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है। आप कभी उनकी पूरी राजनीति में आपको कोई आइडियोलॉजिकल टिल्ट कभी नहीं दिखाई देगा। इसीलिए वो बीजेपी के साथ भी जा सकते हैं और कांग्रेस की सत्ता हो केंद्र में तो उसके साथ भी तालमेल बिठा सकते हैं। लेकिन कांग्रेस के साथ जाना उनके लिए मुश्किल है अगर तुलना करें बीजेपी के साथ जाने से। सन 2000 में सत्ता में आए क्यों? उसका कारण कांग्रेस का कुशासन था। 1999 में उड़ीसा में बहुत बड़ा तूफान चक्रवात आया, हजारों लाखों घर उजड़ गए, सैकड़ों लोगों की मौत हुई, लोग दर बदर हो गए और राज्य सरकार कुछ कर नहीं पाई। उसकी जो नाराज़गी थी उसने सत्ता में बिठाया naveenpatnaik को, और उन्होंने सबसे बड़ी बात यह है, इस बात को याद रखा। उड़ीसा में तूफान से अभी अभी हाल में विपर्जय आया, अभी अभी एक भी मौत नहीं हुई एक भी व्यक्ति की। ये उन्होंने अचीव किया इतने सालों में। और इससे पहले भी जो तूफान आए उसमें उनका जो है लोगों का बचाव का, राहत का जो उनका ट्रैक रिकॉर्ड है, उससे कोई और सरकार, राज्य सरकार उसको मैच कर, नहीं कर सकती। तो उन्होंने समझ लिया कि संकट के समय अगर सरकार लोगों के साथ खड़ी नहीं होती है तो ऐसी सरकार को लोग उखाड़ फेंकते हैं। एक उनकी सफलता का मंत्र यह है। आइडियोलॉजी न होना, उसकी जो कमी है उससे दूसरी चीज़ों से वो पूरी करते हैं। थोड़ा उनके बारे में और जान लीजिए। वो लेखक हैं। जब तक उनके पिता जीवित थे, राजनीति में थे, वो कभी राजनीति में नहीं आए, बल्कि देश में ही नहीं रहे, विदेश में ही ज़्यादातर समय रहते थे। अपने पिता के बाद आए और आप देखिए 23 साल से मुख्यमंत्री हैं। आपने कब, आपको याद, अपनी याददाश्त पर जोर डालिए, कब पढ़ा कि naveenpatnaik छुट्टी मनाने विदेश गए हों? वो अपने प्रदेश से बाहर नहीं निकलते। बहुत कम ऐसा अवसर आता है, दिल्ली आते हैं जब प्रधानमंत्री से मिलना हो या योजना आयोग या नीति आयोग की बैठक हो उसमें शामिल होने आते हैं, या इस तरह का कोई राष्ट्रीय पर्व हो, समारोह हो, उसके लिए आए। अन्यथा वो छुट्टी मनाने के लिए विदेश नहीं जाते, कहीं नहीं जाते। अपने सारा ध्यान उनका अपने प्रदेश पर है। दूसरा उनकी सफलता का राज ये है।
और आप, आपको ये भी अगर नहीं मालूम हो तो बता दें कि वो संजय गांधी के सहपाठी रहे हैं। गांधी परिवार से उनका बड़ा करीबी रिश्ता रहा है, उनके पिता का भी रहा है। एक समय कांग्रेस पार्टी में ही थे बीजू पटनायक। उसके अलावा राजीव गांधी से तीन साल छोटे थे, लेकिन गांधी परिवार से उन्होंने अब राजनीति में आने के बाद उस तरह का संबंध कभी बनाने की या बनाकर रखने की कोशिश नहीं की। मुझे लगता है कि उधर से भी कोई कोशिश नहीं हुई। ये ये गांधी परिवार का जो मैं बार बार एक टर्म का इस्तेमाल करता हूँ, सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट, शायद वो वो कारण रहा हो कि वो पहल करें, वो हमारे पास आए, हम राजा हैं, प्रजा को आना चाहिए। naveenpatnaik ने ऐसा कभी नहीं किया। बीजेपी से गठबंधन तोड़ दिया लेकिन संबंध नहीं तोड़ा। तो 2007 के दंगे के बाद उन्होंने क्यों 2008 में बीजेपी से नाता तोड़ लिया? अब आप देखिए, यहाँ उनकी राजनीतिक समझ की आपको दाद देनी पड़ेगी। उनको समझ में आ गया उस उन दंगों के बाद जो प्रदेश में माहौल बना, उनको समझ में आ गया कि भारतीय जनता पार्टी का तेजी से विकास होगा, विस्तार होगा और वो विस्तार उनकी पार्टी की कीमत पर होगा। तो उनको ये समझ में आया कि अगर मुझे पॉलिटिकली सरवाइव करना है, अपनी पार्टी को बचा कर रखना है, उसे सत्ता में बनाए रखना है, तो बीजेपी से नाता तोड़ना पड़ेगा, वरना उनका वही हाल होता है जो बिहार में nitishkumar का हो रहा है और महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे का हो रहा है। धीरे धीरे बीजेपी उनकी पार्टी पर हावी हो जाती, बीजेपी बड़ी हो जाती, बीजेडी छोटी हो जाती और धीरे धीरे क्या होता पता नहीं, लेकिन उनको ये समझ में आ गया था कि सर्वाइवल का एक ही रास्ता है कि बीजेपी से दूर हो जाओ, गठबंधन तोड़ दो। गठबंधन तोड़ दिया, फिर कह रहा हूँ संबंध नहीं तोड़ा। अब आप देखिए एक विचित्र बात, दुनिया में शायद ही कहीं ऐसा मिलेगा कि naveenpatnaik बीजेपी और बीजेपी के नेताओं के सबसे ज़्यादा करीब है, खासतौर से प्रधानमंत्री narendramodi के, और उनके राज्य में, एक ही राज्य में उनकी पार्टी है, वहाँ बीजेपी उनकी मुख्य प्रतिद्वंदी है। उनकी लड़ाई उड़ीसा में चाहे लोकसभा चुनाव हो चाहे राज्यसभा चुनाव हो, बीजेपी से है, लेकिन बीजेपी से सबसे अच्छे संबंध हैं। वो एकमात्र ऐसे मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने कभी ये शिकायत ही नहीं की कि केंद्र सरकार हमारे साथ भेदभाव कर रहा है। वो चाहे कांग्रेस की सरकार रही हो, उन्होंने तीन-तीन सरकारें देखी, अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार देखी, उन्होंने सोनिया गांधी और मनमोहन सिंह कह लीजिए उनकी सरकार देखी, और अब प्रधानमंत्री narendramodi की। तीनों सरकारों में उनको केंद्र से कभी शिकायत हो ऐसी बात उन्होंने सार्वजनिक रूप से कही नहीं। बाकी शायद ही कोई मंत्री हो, अगर राज्य और केंद्र में अलग-अलग पार्टी की सरकार है तो ये आरोप एक आम आरोप होता है, सभी पार्टियाँ लगाती हैं, सभी पार्टियों की सरकारें लगाती हैं। तो आप इसे चाहें तो राजनीतिक अवसरवादिता कह सकते हैं या उनकी राजनीति की रणनीति कह सकते हैं।
यही कारण है कि उनके यहाँ किसी जाँच एजेंसी की रेड नहीं होती और उसके अलावा केंद्र सरकार से उनको कभी परेशानी नहीं होती। अब सवाल जब भी विपक्षी एकता का आता है, तब जब जब ऐसा सवाल आता है तब तब ये सवाल उठता है कि क्या बीजू पटनायक साथ आ सकते हैं। एक समय उनके पिता जनता दल का हिस्सा थे, तो इस नाते भी लगता है कि जनता दल के पुराने घटक दल हैं तो इसलिए साथ आ सकते हैं। अभी nitishkumar 9 मई को उनसे मिलने भी गए थे, लेकिन उन्होंने निकल कर कहा कि गठबंधन पर कोई बात नहीं हुई। और उसके अगले दिन आए प्रधानमंत्री से मिले, वहाँ से निकलकर प्रेस से कहा कि वो किसी के साथ गठबंधन नहीं करेंगे, चुनाव अकेले लड़ेंगे। आपको मालूम होगा कि उड़ीसा में विधानसभा और लोकसभा का चुनाव एक साथ होता है, तो बहुत स्पष्ट कर दिया। पटना की बैठक में न उनको बुलावा आया न वो गए। अब सवाल यह है क्यों नहीं गए? अगर बीजेपी उनके राज्य में मुख्य प्रतिद्वंदी है, बीजेपी से ही लड़ाई है, तो बीजेपी विरोधी खेमे में naveenpatnaik क्यों नहीं गए? उसका बड़ा स्पष्ट कारण है। उनको मालूम है कि जिस दिन वो उस खेमे में जाएँगे, दो चीज़ें होंगी। मान लीजिए अभी जाएँ तो एक, 23 साल मुख्यमंत्री रहने के बाद भी उनको rahul gandhi के नेतृत्व वाली कांग्रेस में उसके मातहत रहना होगा। दूसरा, जैसे ही उन्होंने कांग्रेस और दूसरे दलों से गठबंधन किया, उनका जो वोटर है उसका एक बड़ा हिस्सा खिसक जाएगा बीजेपी की ओर। तो कांग्रेस पार्टी से समझौता उनके लिए एक तरह से हाराकिरी है, अपनी पार्टी को ख़त्म करने का एक जरिया बन सकता है। तो इसलिए वो कभी भी कांग्रेस पार्टी के साथ नहीं जाएँगे, इसलिए वो किसी विपक्षी गठबंधन में शामिल नहीं होंगे, कोशिश चाहे जितनी हो। 2021 में इंडिया टुडे ने उन पर एक स्पेशल स्टोरी की, उसमें nitishkumar ने उनके बारे में लिखा। उसमें लिखा उन्होंने कि लोग सत्ता में आने के बाद बदल जाते हैं, शायद वो अपने बारे में कह रहे थे, लेकिन नवीन बाबू 50 साल की उम्र में जैसे थे आज भी वैसे ही है, उनमें कोई बदलाव नहीं आया। अब सवाल यह है कि इतनी बातें हैं लेकिन फिर भी उनकी सफलता का राज क्या है? दो तीन बातें हैं। पहले जो बातें बताई उनके अलावा उनके अलावा बात यह है, उन्होंने विचारधारा की कमी को पूरा किया सुशासन से। उन्होंने इसको अपना मंत्र, सफलता का मंत्र बना लिया कि अगर आपको सार्वजनिक जीवन में, चुनावी राजनीति में सफल होना है तो सुशासन एकमात्र तरीका है। लोगों के विकास के बारे में सोचिए और लगातार उनकी सरकार ऐसी योजनाएँ लाती रहती, चाहे किसानों के लिए हो चाहे दूसरे वर्गों के लिए हो, और इसमें वो लगातार परिवर्तन करते रहते हैं। ऐसा नहीं है कि एक योजना बना दी, उसे सफलता मिल गई, वोट मिल गए तो फिर उसके बाद उसी तरह से चल रहा है। दूसरा, लगातार निगरानी।
अपनी सरकार और संगठन के लोगों पर नज़र रखना। भ्रष्टाचार का आरोप मिलते ही बड़ी बेरहमी के साथ, चाहे मंत्री हो चाहे संगठन का व्यक्ति हो, तुरंत उसका पत्ता साफ करते हैं, कोई देर नहीं लगाते, कोई मुरव्वत नहीं करते। इसलिए उनके खिलाफ बगावत की जितनी कोशिशें हुई सब नाकाम हो गई। और जिन लोगों को भ्रष्टाचार के आरोप में निकाला उन्होंने, वो, वो भी कभी बगावत करके सफल नहीं हो पाए। और तीसरी बात, अपनी महत्वाकांक्षा पर संयम रखना, ये सबसे मुश्किल काम होता है किसी भी राजनेता के लिए। खासतौर से जब वो सत्ता में हो तो उसकी महत्वाकांक्षा पर कभी उस, उसका संयम रहता नहीं। बार बार उदाहरण दे रहा हूँ, nitishkumar को देख लीजिए, आप शरद पवार को देख लीजिए, ममता बनर्जी को देख लीजिए, आप के चंद्रशेखर राव को देख लीजिए, इन सब लोगों को देखिए, इनकी पार्टियाँ एक एक राज्य की पार्टी हैं, naveenpatnaik की ही तरह। अपने राज्य में यदि nitishkumar और शरद पवार की बात करें तो अपने राज्य में कभी नंबर एक की पार्टी नहीं बन पाए। 2010 में nitishkumar की पार्टी भारतीय जनता पार्टी के सहयोग से बनी थी, नंबर एक। उसके अलावा कभी नंबर एक नहीं बन पाए। शरद पवार आज तक नहीं बन पाए, लेकिन naveenpatnaik लगातार 23 साल से हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने राष्ट्रीय महत्वाकांक्षा कभी नहीं पाली। जहाँ है, जितना है, जो जनता ने दिया है उससे संतुष्ट है। उसको बनाकर रखना, उसको बचा कर रखना, ये उन्होंने अपना उद्देश्य बना लिया और उसके लिए उन्होंने रास्ता चुना गवर्नेंस का। गुड गवर्नेंस का कोई विकल्प नहीं है, ये naveenpatnaik ने साबित किया। उन्होंने साबित किया कि सत्ता के शिखर पर पहुंचकर आप वहां टिक सकते हैं, अगर आपकी नीयत साफ हो, अगर आपकी दूरदृष्टि हो और अगर आप भ्रष्टाचार से समझौता न करते हो। ये, ये गुण हैं जो किसी राजनेता को लंबे समय तक सत्ता के शिखर पर रखते हैं। तो naveenpatnaik की ये उपलब्धि किसी और राजनेता ने को हासिल नहीं हुई है, खासतौर से जब 2024 का चुनाव जीत जाएंगे उसके बाद की बात करें तो। असंयमित महत्वाकांक्षा, अति महत्वाकांक्षा, ये, ये विनाश का कारण बनती है, ये, ये आपके पतन का कारण बनती है। ये naveenpatnaik ने साबित किया कि आप अपनी महत्वाकांक्षा को मर्यादित रखें, आप अपनी अपनी क्षमता को पहचानें और जनता की भलाई आपके सामने सर्वोपरि हो तो आप लंबे समय तक सत्ता में बने रह सकते हैं। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।